C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तुत है Part 3. बस की यात्रा प्रिष्ठ ते रहे हम पांच मित्रों ने तै किया कि शाम चार बजे की बस से चलें पन्ना से इसी कमपनी की बस सतना के लिए घंटे भर बाद मिलती है जो जबुलपूर की ट्रेन मिला देती है सुबह घर पहुँच जाएंगे हम में से दो को सुबह काम पर हाजिर होना था इसी लिए वापसी का यही रास्ता अपनाना जरूरी था लोगों ने सलाह दी कि समझदार आदमी इस शाम वाली बस से सफर नहीं करते क्या रास्ते में डाकू मिलते हैं? नहीं बस डाकिन है बस को देखा तो श्रिधा उमर पड़ी खूब वयो व्रिध थी सदियों के अनभव के निशान लिये हुए थी लोग इसलिए इससे सफर नहीं करना चाहते कि व्रिधा वस्था में इसे कश्ट होगा यह बस पूजा के योगे थी उस पर सवार कैसे हुआ जा सकता है प्रिष्ट चौदे है बस कमपनी के एक हिस्सेदार भी उस बस से जा रहे थे हमने उनसे पूछा यह बस चलती भी है वह बोले चलती क्यों नहीं है जी? अब ही चलेगी हमने कहा वही तो हम देखना चाहते हैं अपने आप चलती है यह? हाँ जी और कैसे चलेगी? घजब हो गया ऐसी बस अपने आप चलती है हम आगा पीछा करने लगे डॉक्टर मित्र ने कहा डरो मत चलो बस अनुभवी है नई नवेली बसों से ज्यादा विश्वस्निय है हमें बेटों की तरह प्यार से गोद में लेकर चलेगी हम बैट गए जो छोड़ने आये थी वे इस तरह देख रहे थे जैसे अंतिम विदा दे रहे हैं उनकी आखे कह रही थी आना जाना तो लगा ही रहता है आया है सुझ जाएगा राजा रंक फकीर आदमी को कूच करने के लिए एक निमित चाहिए इंजन सचमुझ स्टार्ट हो गया ऐसा जैसे सारी बसी इंजन है और हम इंजन के भीतर बैठे हैं काच बहुत कम बचे थे जो बचे थे उनसे हमें बचना था हम फौर रंखिड़की से दूर सरग गए इंजन चल रहा था हमें लग रहा था कि हमारी सीट के नीचे इंजन है प्रिष्ट पंद रहे बस सचमुझ चल पड़ी और हमें लगा कि यह गांधी जी के असहयोग और सविनाय अवग्या आंदोलनों के वक्त अवश्य जवान रही होगी उसे ट्रेनिंग मिल चुकी थी हर हिस्सा दूसरे से असहयोग कर रहा था पूरी बस सविनाय अवग्या आंदोलन के दौर से गुजर रही थी सीट का बॉडी से असहयोग चल रहा था कभी लगता सीट बॉडी को छोड़कर आगे निकल गई है कभी लगता कि सीट को छोड़कर बॉडी आगे भागी जा रही है आठ दस मील चलने पर सारे भेद भाव मिट गए यह समझ में नहीं आता था कि सीट पर हम बैठे है या सीट हम पर बैठी है एकाएक बस रुख गई मालूम हुआ कि पेट्रोल की टंकी में छेद हो गया है ड्राइवर ने बाल्टी में पेट्रोल निकाल कर उसे बगल में रखा और नली डाल कर इंजन में भेजने लगा अब मैं उम्मीद कर रहा था कि थोड़ी देर बाद बस कमपनी के हिस्सेदार इंजन को निकाल कर गोद में रख लेंगे और उसे नली से पेट्रोल पिलाएंगे जैसे मा बच्चे के मुह में दूद की शीशी लगाती है बस की रफतार अब पंदरह बीस मील हो गई थी मुझे उसके किसी हिस्से पर भरोसा नहीं था ब्रेक फेल हो सकता है स्टीरिंग तूट सकता है प्रकृती के दृष्य बहुत लुभावने थे दोनों तरफ हरे भरे पेड थे जिन पर पक्षी बैठे थे मैं हर पेड को अपना दुश्मन समझ रहा था जो भी पेड आता डर लगता कि इससे बस ठकराएगी वह निकल जाता तो दूसरे पेड का इंतजार करता जील दिखती तो सोचता कि इसमें बस गोता लगा जाएगी एका एक फिर बस रुकी ड्राइवर ने तरह तरह की तरकीबे की पर वे चली नहीं सविनय अवग्या आंदोलन शुरू हो गया था कमपनी के हिस्सेदार कह रहे थे बस तो फर्स क्लास है जी ये तो इतिफाक की बात है शीर चांधनी में व्रिक्षों की छाया के नीचे वह बस बड़ी दैनी लग रही थी लगता जैसे कोई व्रिधा ठक कर बैठ कई हो हमें गलानी हो रही थी कि बेचारी पर लद कर हम चले आ रही है अगर इसका प्राणान्त हो गया तो इस बियाबान में हमें इसकी अंतेश्टी करनी पड़ेगी प्रिष्ट सूलह हिस्सेदार साहब ने इंजन खोला और कुछ सुधारा बस आगे चली उसकी चाल और कम हो गई थी धीरे धीरे व्रिधा की आँखों की ज्योती जाने लगी चांदरी में रास्ता टटोल कर वह रेंग रही थी आगे या पीचे से कोई गाड़ी आती दिखती तो वह एकदम किनारे खड़ी हो जाती और कहती निकल जाओ बेटी अपनी तो वह उम्र ही नहीं रही एक पुलिया के उपर पहुँचे ही थे कि एक टायर फिस करके बैठ गया वह बहुत जोर से हिल कर थम गई अगर स्पीड में होती तो उचल कर नाले में गिर जाती मैंने उस कंपनी के हिस्सेदार की तरफ पहली बार श्रिधा भाव से देखा वह टायरों की हालत जानते हैं फिर भी जान हथेली पर लेकर इसी बस से सफर कर रही है उत्सर्ग की ऐसी भावना दुरलब है अगर बस नाले में गिर पड़ती और हम सब मर जाते तो देवता बाहें पसारे उसका इंतिजार करते कहते वह महान आदमी आ रहा है जिसने एक टायर के लिए प्राण दे दिये मर गया पर टायर नहीं बदला दूसरा घिसा टायर लगा कर बस फिर चली अब हमने वक्त पर पन्ना पहुँचने की उम्मीद छोड़ दी थी पन्ना कभी भी पहुँचने की उम्मीद छोड़ दी थी पन्ना क्या कहीं भी कभी भी पहुँचने की उम्मीद छोड़ दी थी लगता था जिन्दगी इसी बस में गुजारनी है और इससे सीधे उस लोग को प्रयान कर जाना है इस पृत्वी पर उसकी कोई मंजिल नहीं है हमारी बेता भी तनाव खत्म हो गए हम बड़े इत्मिनान से घर की तरह बैठके चिन्ता जाती रही हासी मजाख चालू हो गया हरिशंकर परसाई कारण बताएं एक, मैंने उस कंपनी के हिस्सेदार की तरफ पहली बार श्रिद्धा भाव से देखा लेखक के मन में हिस्सेदार साहब के लिए श्रिद्धा क्यों जग गई दो, लोगों ने सलाह दी कि समझदार आदमी इस शाम वाली बस से सफर नहीं करते लोगों ने यह सलाह क्यों दी तीन, ऐसा जैसे सारी बस ही इंजन है और हम इंजन के भीतर बैठे हैं लेखक को ऐसा क्यों लगा चार, गजब हो गया, ऐसी बस अपने आप चलती है लेखक को यह सुनकर हैरानी क्यों हुई पांच, मैं हर पेड को अपना दुश्मन समझ रहा था लेखक पेडों को दुश्मन क्यों समझ रहा था पाठ से आगे एक, सविनय अवग्या आंदोलन किसके नेत्रित्व में, किस उद्देश से, तथा कब हुआ था इतिहास की उपलब्ध पुस्तकों के आधार पर लिखिए दो, सविनय अवग्या का उपियोग व्यंगिकार ने किस रूप में किया है लिखिए अनुमान कीजिए यदि बस जीवित प्राणी होती बोल सकती तो वह अपनी बुरी हालत और भारी बोज के कष्ट को किन शब्दों में व्यक्त करती लिखिए प्रिष्ट अठा रहे भाशा की बाद एक बस वश बस तीन शब्द है इनमें बस सवारी के अर्थ में वश अधीनता के अर्थ में और बस पर्याप्त काफी के अर्थ में प्रियुक्त होता है जैसे बस से चलना होगा मेरे वश में नहीं है अब बस करो उपर्युक्त वाक्यों के समान वश और बस शब्द से दो-दो वाक्य बनाई ही दो, हम पांच मित्रों ने तै किया कि शाम चार बजे की बस से चलें पन्ना से इसी कंपनी की बस सतना के लिए घंटे भरबाद मिलती है उपर दिये गए वाक्यों में ने, की, से आदी वाक्य के दो शब्दों के बीच संबंध स्तापित कर रहे हैं ऐसे शब्दों को कारक कहते हैं इसी तरह दो वाक्यों को एक साथ जोडने के लिए की का प्रयोग होता है कहानी में से दोनों प्रकार के चार वाक्यों को चुनिये तीन, हम फोर रन खिड़की से दूर सरक गए चांदनी में रास्ता टटोल कर वह रेंग रही थी दिये गए वाक्यों में आई सरकना और रेंगना जैसी क्रियाएं दो प्रकार की गतियां दर्शाती है एसी कुछ और ख्रियाएं एककतर कीजिए जो गति के लिए प्रयोकत होती है जैसे गूमना इत्यादी उन्हें वाक्यों में प्रयोक कीजिए चार, कांच बहुत कम बचे थे जो बचे थे उनसे हमें बचना था इस वाक्य में बच शब्द को दो तरह से प्रयोग किया गया है एक शेश के अर्थ में और दूसरा सुरक्षा के अर्थ में नीचे दिये गए शब्दों को वाक्यों में प्रयोग करके देखिए ध्यान रहे एक ही शब्द वाक्य में दो बार आना चाहिए और शब्दों के अर्थ में कुछ बदलाव होना चाहिए क, जल, ख, हार पांच, बोलचाल में प्रचलित, अंग्रेजी शब्द, फर्स्ट क्लास में दो शब्द है फर्स्ट और क्लास यहां क्लास का विशेशन है फर्स्ट चुकि फर्स्ट संख्या है First class – संख्या वाचक विशेशन का उदाहरन है Mahan आदमी में किसी आदमी की विशेश्ता है महान यह गुण वाचक विशेशन है संख्या वाचक विशेशन और गुण वाचक विशेशन के दो-दो उदाहरन खोज कर लिखे प्रिष्ठ 19 शब्दार्त निमित अभी आप सुन रहे थे पाठ तीन बस की यात्रा प्रस्तुती, C-I-E-T-N-C-E-R-T, नई दिल्ली, भारत